अस्सलाम वालेकुम welcome to AmikiFamily में आप सबका वेलकम किया जाता है। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी सब ठीक हैं। तो आज आप हम आज हम आपके साथ लेके आए हैं मज़ेदार टिप्स, क्योंकि आपको तो पता है कि गर्मियाँ आ चुकी हैं, समर स्टार्ट हो चुका है, तो समर में आपके साथ हम बहुत सारी मज़ेदार टिप्स लेके आएंगे। क्यों जी बताएं?
तो जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तो समर से रिलेटेड बहुत ज़बरदस्त किस्म की टिप्स एंड रेमेडीज़ हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो आपने हमारे चैनल पे जी सब्सक्राइब कर लेना है इसको, ताकि डेली आपको वीडियोस मिल जाए।
तो और आप लोगों को जैसे कि हमने आपको पूरे विंटर कितने मज़ेदार टिप्स, रेसिपीज और रमज़ान भी आ गया था विंटर में, हमने आपको कितना एंटरटेन किया।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसी तरह हम आपको समर में भी इसी तरह आपके साथ वीडियो बनाएंगे और बहुत सारी आपको टिप्स बताएंगे। और वीडियो को पूरा प्लीज़ वॉच किया करें। अगर चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर दें। और आजकल यार बहुत कम लाइक आ रहे हैं, क्या वजह है यार, हमारी फैमिली क्यों इतना हमें सपोर्ट करें?
हाँ जी, वीडियो आप पूरी देख लेते हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक भी कर दिया करो, सब्सक्राइब भी कर दिया करो, शेयर भी कर दिया करो।
शुरू में तो बहुत हाँ देख लेते हैं, शेयर भी कर दें और शेयर भी कर दिया करो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो के जाने से पहले हम फिर कहेंगे आप हमारे चैनल को आप लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर दें।
हम चाहे जिधर भी घूम फिर आएँ, लेकिन एक चीज़ को हम कभी भी नहीं भूलते। बाज़ार का जितना मर्ज़ी बना बनाया खा लें, लेकिन घर की चपाती और घर की रोटी हम भूलते ही नहीं। तो इसके लिए हमें तो गूंदना होता है आटा, और आटा गूंदने का आसान तरीका वो भी फटाफट आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। आपको भी आटा गूंदना मुश्किल लगता है ना, तो आज की वीडियो देखने के बाद आपको आटा गूंदना बिल्कुल मुश्किल नहीं लगेगा, क्योंकि स्पेशली लड़कियों को आटा गूंदना बहुत ज़्यादा मुश्किल लगता है। तो क्यों ना एक आसान सा तरीका उनके साथ शेयर कर दिया जाए। तो इसके लिए जी हमने ले लिया है आटा। ये मैंने गंदम का आटा लिया, आप अगर इसमें वाइट आटा भी मिक्स करते हैं तो वो भी कर लें। मैंने घर में जो सिंपल गंदम का आटा होता है वो लिया। उसके बाद इसमें वन टेबल स्पून नमक डाल दिया और उसके बाद मैंने इसमें ऑयल शामिल कर दिया ताकि जो हमारी रोटी है सॉफ्ट बने। अच्छा, कुछ टिप्स शेयर करूँगी, उसको ज़रूर नोट कर लें, क्योंकि जब आप नमक वगैरह शामिल करती हैं तो नमक की जो ढेलियाँ होती हैं वो आटा गूंदते वक्त उसके अंदर साबुत रह जाती हैं, और जब रोटी बनाई जाती है तो मुंह में आती है तो बहुत ही एम्बेरसमेंट होती है कि जी आटा सही नहीं गूंदा क्या। तो उससे पहले ही आप जी हाथों से इसको थोड़ा मसल लें, ऑयल और जो आप डालती हैं इसके अंदर नमक वगैरह। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगी, चाहे ज़्यादा डाल लें या फिर कम डाल लें। अच्छा, मैं अपना एप्रन भूल गई थी कि मेरा एप्रन कहाँ है। जो नए सीखने वाले हैं तो वो इस बात को ज़रूर याद रखें कि भी एप्रन पहन के आटा गूंदें, क्योंकि जो नए सीखने वाले होते हैं वो आटा कम गूंदते हैं, अपने कपड़ों पर ज़्यादा लगाते हैं। तो मैं अब गई थी एप्रन लेने के लिए और एप्रन मुझे मिल नहीं रहा था कि मैंने रख कहाँ दिया। एक्चुअली जब वीडियो स्टार्ट करो ना तो इसी तरह होता है, आप भूल जाते हो अपनी चीज़ें कहाँ रखी हुई हैं। तो अगर आपने वीडियो के बगैर काम करना हो तो फटाफट हो जाता है। तो खैर आप आते हैं हाँ जी आटे के टॉपिक के ऊपर। हाँ, मैंने आटे को अच्छी तरह मिक्स कर लिया है पहले ही नमक की डलियों को। ये बड़ी इंपॉर्टेंट टिप है, इसको ज़रूर आप नोट कर लें। उसके बाद आपने पानी ले लेना है जो कि थोड़ा सा नीम गर्म हो। नीम गर्म पानी होता है तो वेल एंड गुड है, नहीं तो आपने नॉर्मल जो टैप वाटर होता है वो आप लेंगी और उससे आटे को गूंदेंगी। अच्छा, पहले आपने थोड़ा सा इसका सर्कल सा बना लेना, इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी शामिल करना है।
पानी एकदम सारा नहीं डाल देना, वरना आपका आटा कम और आटे की लेवी ज़्यादा बन जाएगी। तो अब आप आप देख रहे हैं कि इसमें मैं आराम आराम से पानी शामिल कर रही हूँ और इसको बस मिक्स करते जाना है। जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में इतना आसान है, बस मिक्स करते जाएँ, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालें, इसको मिक्स करें, थोड़ा सा पानी डालें, इसको मिक्स करें। ये देखें जी, मैं अब पानी इसके अंदर जितना था वो मिक्स हो गया था अच्छी तरह। अब मैं इसमें और पानी शामिल कर रही हूँ। और उसके बाद जी आटे को जो मुक्की लगाने का सिस्टम होता है, उससे तो हम लड़कियों की इतनी जान जाती है ना कि जी आटा गूंदना पड़ेगा, इतनी मेहनत मशक्क़त करनी पड़ेगी। तो उसका हल मैं आपको सिर्फ़ एक मिनट में बताऊंगी कि एक मिनट में आप किस तरह आटे को जी बग़ैर इतना मेहनत किए अच्छा सा गूंद सकती हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा और पानी शामिल कर रही हूँ क्योंकि आटा हमने थोड़ा ज़्यादा लिया था, क्योंकि आपको वीडियो दिखानी थी मैंने कि आप ज़्यादा आटा भी बड़ी आसानी से गूंद सकती हैं। ये देखिए जी, आप इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी शामिल करते जाएंगे और जैसे मुझे समझ आ जाएगी कि बस इसमें भी और पानी नहीं चाहिए तो मैं हाथ रोक दूँगी, लेकिन अभी इसमें काफ़ी पानी चाहिए क्योंकि आप देख रहे हैं कि आटा बस गूंदने के लिए बिल्कुल स्टार्ट है। अच्छा, आ, हमारी अम्मी है ना, वो कहती हैं कि आटा वो अच्छी लड़की गूंदती है जिसकी परात बिल्कुल साफ़ हो। तो आपको मैं एंड पर रिज़ल्ट भी दिखाऊंगी, मेरी परात बिल्कुल साफ़ होगी। अच्छा, मुझे ना बचपन से ही बड़ा शौक़ था ना आटा गूंदने का। लड़कियों को क्या क्या शौक़ होता है, मुझे आटा गूंदने का शौक़ था। तो मैं कहती थी कि मैंने ना आटा गूंदना है ना, तो मैं बचपन से अम्मी से ना, अम्मी ने फिर मुझे ऐसे ऐसे तरीके सिखाए आटा गूंदने के, और मैं इतनी एक्सपर्ट हो गई हूँ कि अब तो मिनटों में किसी ने आटा गूंदवाना हो घर में तो मुझसे ही गुंदवाता है, क्योंकि मैं इतनी जल्दी आटा गूंद लेती हूँ और परफेक्ट गूंदती हूँ। ये देखें जी, अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी शामिल किया। अब हम इसको लगाएंगे थोड़ी सी मुक्की, और इसके बाद इसको मुक्की लगाने के बाद जो आटा परात में लगा उसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के देखें मेरी परात कितनी साफ़ हो जाएगी अभी। ये देखिए, थोड़ा सा पानी डाल के बाकी के जो आटा लगा हुआ था परात पे वो भी उतार लिया। इसी तरह दूसरी साइड से भी उतार लें, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अच्छा, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो वो भी प्रेस करें, अगर लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर दें, और जिन लड़कियों को आटा नहीं गूंदने आता अपनी फ्रेंड को और फैमिलीज़ में ज़रूर शेयर करें जी आटे की आसान सी। अब मैं इसको मुक्की लगा के छोड़ दूँगी, बस एक दो दफ़ा मैंने इसको मुक्की लगाऊंगी और उसके बाद एक मिनट के लिए आपने आटे को छोड़ देना है। बिल्कुल इसी तरह आपने आटे को रख देना है, आपकी ज़्यादा मेहनत भी लगेगी, और एक मिनट के बाद आपने इसको दोबारा गूंदना है। ये टिप बहुत ही आसमूदा टिप है। एक मिनट हो चुका है, एक मिनट के बाद मैं दोबारा इसको गूंदूंगी। इसके बाद जो आप काम करेंगी ना, आपको बहुत ज़्यादा आटा नहीं गूंदना पड़ेगा। अक्सर औरतें होती हैं जी वो आटे के पीछे ही पड़ जाती हैं, आटे को गूंद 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 के अपना बुरा हाल कर लेती हैं और उसके बाद थक जाती हैं तो कहती हैं कि जी आटा गूंदना बड़ा मुश्किल काम है। तो बस आप इसको थोड़ा रेस्ट दें, चीज़ों को थोड़ा रेस्ट भी देना चाहिए, थोड़ी देर छोड़ देना चाहिए। अब देखिए जी माशाल्लाह से हमारी परात बिल्कुल साफ़ है, आटा भी हमारा बिल्कुल सेट। अब मैं इसको थोड़ा सा ही गूंदूंगी और उसके बाद आपको दिखाती हूँ कितना ज़बरदस्त किस्म का जी आटा हमारा गूंद गया। इसके बाद आपकी फूली फूली रोटियाँ बनेंगी, ज़बरदस्त किस्म के क्रिस्पी पराठे बनेंगे और बहुत ही शानदार जी आपकी तारीफ़ों के पुल लग जाएंगे। ये देखिए जी माशाल्लाह से आटा हमने गूंद लिया। बस हम इसको फ़ाइनल लगा रही हूँ दो तीन हाथ, फिर उसके बाद हम इसको निकालें। अच्छा, यहाँ पे कुछ और भी टिप्स मैं शेयर कर दूँ। आटे को गूंदने के बाद हमेशा एयर टाइट बॉक्स में रखें। एयर टाइट बॉक्स नहीं है तो आप किसी भी ऐसे बर्तन में रखें जो ऊपर से बंद हो। ऐसा प्लास्टिक का बर्तन बिल्कुल नहीं लें। प्लास्टिक के बर्तन में जितनी जल्दी आटा ख़राब होता है, आई थिंक किसी चीज़ में इतनी जल्दी ख़राब नहीं, इसलिए मैं स्टील का बर्तन लेती हूँ उसके अंदर, तो मैं ज़्यादा प्लास्टिक का यूज़ नहीं करती क्योंकि मेरा इतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहा, उसमें आटा बड़ी जल्दी ख़राब हो जाता है। देखिए माशाल्लाह से आटा हमने गूंद लिया है और उसके बाद जो बर्तन है उसको हमने साइड पे कर लिया। मैं इसको आप चाहें तो क्लिंग पेपर के साथ इसको फ़ोल्ड कर लें या फिर आप इसके ऊपर कोई भी ढक्कन रख दें मजबूत सा, जिससे इसमें एयर नहीं जाए। आखिर में अगर आपके आटे के ऊपर सिकरी आ जाती है तो उसके ऊपर आप थोड़ा सा ऑयल लगा दें और 20 मिनट बाद आप इसकी रोटियां बनाएं तो आप देखेंगे।